नमस्कार दोस्तों, welcome to Career Education. Career Education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग प्रैक्टिस सेट 23 नंबर पर बात करेंगे, जिसमें Railway ग्रुप डी का Previous Years Questions रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, Railway ग्रुप डी का Previous Years Questions रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली Previous Years Questions ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हों, उस एग्जाम्स के Previous Years Questions इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको Previous Years Questions का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ Previous Years Questions का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऊंच डैश सूचकांक आय वितरण में असमानता को दर्शाता है। तो ऊंच गिन्नी सूचकांक जो है वो आय वितरण में असमानता को दर्शाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि ऊंच गिन्नी सूचकांक जो है वो आय वितरण में असमानता को दर्शाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि थायमिन की कमी से डैश होता है। थायमिन की कमी से क्या होता है दोस्तों? तो बेरी बेरी नामक रोग होता है। थायमिन की कमी से बेरी बेरी नामक रोग होता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि सूर्यमुखी के सौर ट्रैकिंग यानी कि सूर्य की दिशा में विचलन को डैश कहा जाता है। तो सूर्यानुवर्तन कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? सूर्यानुवर्तन। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर कह रहा है कि इनमें से किस भारतीय क्रिकेटर ने एक विश्व कप में सर्वाधिक रन बनाए? तो सचिन तेंदुलकर जी ने बनाए। किसने बनाए दोस्तों? सचिन तेंदुलकर जी ने। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि भारत में पिन कोड यानी कि पोस्टल इंडेक्स कोड कब शुरू किया गया था? तो सन 1972 ईस्वी में शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था दोस्तों? सन 1972 ईस्वी में। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन छः नंबर कह रहा है कि चंद्रमा डैश पिंड का उदाहरण है। चंद्रमा जो है वो किस पिंड का उदाहरण है? तो अदीप्तमान पिंड का उदाहरण है। चंद्रमा जो है वो अदीप्तमान पिंड का उदाहरण है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सात नंबर कह रहा है कि वह प्रक्रिया जो पृथ्वी की ऊपरी सतह के भागों को खिसकाती, उभारती या निर्मित करती हैं क्या कहलाती हैं? तो उसे पटल विरूपण कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? पटल विरूपण। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ नंबर कह रहा है कि आय और रोजगार सिद्धांत अर्थशास्त्र की किस शाखा का दूसरा नाम है? तो बृहत अर्थशास्त्र का नाम है। किसका नाम है दोस्तों? बृहत अर्थशास्त्र का। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि आय और रोजगार सिद्धांत अर्थशास्त्र की किस शाखा का दूसरा नाम है? तो बृहत अर्थशास्त्र का नाम है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नौ नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस प्रतीक का उपयोग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल शीट में सूत्र से पहले किया जाना चाहिए? तो बराबर का उपयोग किया जाना चाहिए। किसका दोस्तों? बराबर का उपयोग किया जाना चाहिए। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दस नंबर कह रहा है कि बेसिक कंप्यूटर भाषा के संदर्भ में बेसिक का पूर्ण रूप क्या होता है? बेसिक का पूर्ण रूप क्या होता है? तो आपका सही उत्तर हो जाएगा, बेसिक का पूर्ण रूप आपका सही उत्तर हो जाएगा beginners all purpose symbolic instruction code. Option D जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर कह रहा है कि भारतीय संविधान के भाग चार के ए में यानी कि अनुच्छेद इक्यावन के ए में कितने मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। कितने मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के भाग चार के ए यानी कि अनुच्छेद इक्यावन के ए में कितने मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं? तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य निर्धारित किए गए हैं।
ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर कह रहा है कि अंग्रेजी में अनुवादित इंडियन नेशनल आर्मी का आदर्श वाक्य क्या था? तो एकता, विश्वास और बलिदान था। क्या था दोस्तों? एकता, विश्वास और बलिदान। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि सतलज नदी किस दर्रे से होकर भारत में प्रवेश करती है? तो शिपकिला दर्रा से होकर। किस दर्रा से होकर दोस्तों? शिपकिला दर्रा से होकर भारत में प्रवेश करती हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चौदह नंबर कह रहा है कि मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन हैं? मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन है दोस्तों? तो कालिदास हैं। मालविकाग्निमित्रम के लेखक कौन हैं? तो कालिदास हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर कह रहा है कि पुस्तक digital nation solving technologies people problem के लेखक कौन हैं? तो एन चंद्रशेखरन हैं। कौन है दोस्तों? एन चंद्रशेखरन। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध तबला वादक हैं या थे? निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध तबला वादक हैं या थे? तो अल्लाह रखा थे। कौन थे दोस्तों? अल्लाह रखा। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर कह रहा है कि स्लेट डैश सेल का एक प्रकार है। स्लेट जो है वो डैश सेल का एक प्रकार है, तो कायांतरित सेल का एक प्रकार है। स्लेट जो है वो कायांतरित सेल का एक प्रकार है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर कह रहा है कि मटकी निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय लोक नृत्य है? मैं क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। मटकी जो है वो निम्नलिखित में से किस राज्य का लोकप्रिय लोक नृत्य है? तो मध्य प्रदेश का है। किस राज्य का है दोस्तों? मध्य प्रदेश का। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर कह रहा है कि पुस्तक हुमायूं नामा किसने लिखी थी? पुस्तक हुमायूं नामा जो है वो किसने लिखी थी? तो गुलबदन बेगम ने। किसने लिखी थी दोस्तों? गुलबदन बेगम ने लिखी थी। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बीस नंबर कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय राष्ट्रपति को संसद के अवकाश के समय अध्यादेश लागू करने का अधिकार देता है? तो अनुच्छेद 123 देता है। कौन देता है दोस्तों? अनुच्छेद 123। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था, उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। दोस्तों आपके एग्जाम में इस वीडियो से 100% सवाल देखने को मिलेगा, तो आप एक एक क्वेश्चन का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, आपसे मैं नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में मिलता हूं, तब तक के लिए टेक केयर दोस्तों, अपना ध्यान रखिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके दोस्तों, बाय।